लोगों को कैसे अपने पक्ष में करना है, किस तरह से उन्हें आंदोलन के लिए प्रेरित करना है, आंदोलन का स्वरूप क्या होगा, इन सारी बातों के लिए लालू प्रसाद को मास्टर माना जाता है। किसे याद नहीं होगा वो लाठी पिलावन रैली और इस तरह के कई आंदोलन। लालू प्रसाद आंदोलन के लिए जाने जाते हैं और उन्होंने छात्र आंदोलन से लेकर के अपने शासनकाल के बाद भी कई आंदोलन किए जो काफ़ी मशहूर हुए हैं। अब एक बार फिर से लालू प्रसाद की एंट्री हो गई है। आपको पता है कि इस देश भर में जिस तरह के आंदोलन चल रहे हैं अग्निपथ और अग्निवीर को लेकर के, जिस तरह से उग्र आंदोलन हो गया है, उसको लेकर के अब लालू प्रसाद बाहर आए हैं। और तब लालू प्रसाद बाहर आए हैं जब भारतीय जनता पार्टी ने इस पूरे मामले को लेकर के राष्ट्रीय जनता दल पर आरोप लगाया। भारतीय जनता पार्टी के नेता और केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने साफ तरीके से कहा है कि ये सब कुछ राष्ट्रीय जनता दल द्वारा प्रायोजित है। अब इसका सीधा सा मतलब दो तरीके से आप देख सकते हैं। पहला तो ये कि क्या भारतीय जनता पार्टी इस बात को मानने के लिए तैयार है कि सबसे बड़ा जनाधार अगर किसी का है और लोगों को एकजुट कर सकते हैं, एक इशारे पे लोग सब कुछ करने के लिए तैयार हो जाते हो सकते हैं, हो जाते हैं, तो क्या राष्ट्रीय जनता दल सबसे बड़ी पार्टी है और भारतीय जनता पार्टी उससे फैसला करने, उससे निपटने में असमर्थ है? और दूसरी बात कि अगर लालू प्रसाद इस आंदोलन को लीड कर रहे हैं तो भारतीय जनता पार्टी जिसकी केंद्र में और Bihar में भी सरकार है, वो क्या कर रही है? आंदोलन उग्र हो रहा है और इस आंदोलन को रोकने में कहीं ना कहीं सरकार और सरकार के जितनी भी एजेंसियां हैं वो मुश्किलों में हैं। लगातार रेल से लेकर के राष्ट्रीय संपत्ति और निजी संपत्तियों को भी क्षति पहुंचाई जा रही है। इस आंदोलन को लेकर के हमने भी कहा है कि ये आंदोलन भले ही करना जरूरी है, कीजिए, लेकिन शांतिपूर्ण कीजिए। इसको लेकर के देश भर के और Bihar के कई प्रबुद्ध लोगों ने भी आग्रह किया है। आपको याद होगा कि Bharat Live ने सबसे पहले इस आंदोलन को लेकर के युवाओं से अपील की थी कि इस आंदोलन को उग्र नहीं होने दें, बल्कि शांतिपूर्ण आंदोलन करें। अब इस पूरे मामले में लालू प्रसाद की धमाकेदार एंट्री हुई है। लालू प्रसाद ने युवाओं को स्पष्ट तरीके से कहा है कि युवा लोकतांत्रिक एवं शांतिपूर्ण तरीके से अपनी मांगों को रखें। केंद्र सरकार अविलंब अग्निपथ योजना को वापस ले और ये वापसी के लिए नीतीश कुमार की जदयू भी लगातार सरकार पर दबाव बना रही है। भाजपा सरकार की पूंजी परस्त और युवा विरोधी नीतियों के कारण बेरोजगारी बढ़ी है। क्या यह ठेकेदारों द्वारा थोपी गई सरकार है जो सेना की नौकरी भी ठेके पर दे रही है? इन सारी बातों को लेकर के लालू प्रसाद ने अपनी बात रखी है और आज लालू प्रसाद की राष्ट्रीय जनता दल के साथ कई दल हैं जो Bihar बंद का आह्वान भी किए हैं।
इससे पहले आपने देखा होगा कि किस तरह से राष्ट्रीय जनता दल का युवा विंग के अध्यक्ष शोएब कारी के नेतृत्व में, जो कि अब एमएलसी भी हैं, पुतला दहन किया गया और इसको लेकर के विरोध प्रदर्शन शुरू किया गया है। आपको बता दें कि लालू प्रसाद के आह्वान के बाद क्या माहौल बदलेगा, इसके ठीक पहले अभयानंद जो पूर्व डीजीपी हैं, प्रोफेसर रास बिहारी सहित अन्य कई गणमान्य लोगों ने इस बात के लिए आग्रह किया है कि युवा उग्र आंदोलन से परहेज करें। शुक्रवार को अपने ट्वीट में लालू प्रसाद ने ये सारी बातें रखी और उन्होंने कहा कि बेरोजगारों के साथ वो खड़े हैं, उनकी टीम खड़ी है, उनकी पार्टी खड़ी है, लेकिन इस तरह के आंदोलन को उग्र आंदोलन न बना करके सरकार को असहयोग आंदोलन की तरह करें और गांधी जी को याद करते हुए इस आंदोलन को शांतिपूर्ण करें, सरकार निश्चित रूप से झुकेगी। अब देखना होगा कि लालू प्रसाद के इस आह्वान के बाद क्या कुछ निकल के सामने आता है। लगातार पिछले तीन चार दिनों से Bihar उबाल में है और कई ट्रेनें रद्द हो चुकी हैं, कितने लोगों को परेशानियां हो रही हैं, कई लोगों बीमार नहीं जा रहे हैं और हवाई किराया तो आपको पता है कि आसमान छूने लगा है। ऐसी स्थिति में फ़ायदा किसका हो रहा है, घाटा किसका हो रहा है, ये आंदोलन करने वाले लोगों को समझना होगा। इस आंदोलन से आम जनता को निश्चित रूप से घाटा हो रहा है और राष्ट्रीय संपत्ति की घाटा हो रही है। वहीं कॉरपोरेट जगत के जो व्यवसायी हैं उनके लिए तो बल्ले बल्ले है, फ़ायदा ही है। ऐसी स्थिति में सोचना और समझना होगा, आंदोलन का रास्ता अपनाएं लेकिन शांतिपूर्ण। लोकतंत्र में आंदोलन करने का आपको पूरा पूरा हक है, लेकिन आंदोलन कहीं से भी उग्र नहीं हो और किसी को क्षति नहीं पहुंचे। लालू प्रसाद के आह्वान के बाद हम फिर एक बार कह रहे हैं कि क्या Bihar में आंदोलन का जो स्वरूप है वो बदलेगा, शांतिपूर्ण आंदोलन होगा। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ। खबरों
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।